हमारे आज की इस एपिसोड में आपका स्वागत है आज हम बात करेंगे हॉलिवूड की टॉप टेन गेटेस्ट एक्शन फिल्मों के बारे में अगर वीडियो पसंद आया तो चाइनल को सब्सक्राइब करना वीडियो को लाइक करना मत बूलना तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज का एपिसोड हॉलिवूड की बेस्ट एक्शन फिल्मों की लिस्ट में नमबर 10 पर है 2012 की मार्वल स्टूडियोज की सूपर हीरो फिल्म दी आवेंजर्स फिल्म में विजूल इफिक्ट्स और फिल्म का एक्शन जबरदस्त है रिलीज के बाद ये 2012 की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली हॉलिवूड फिल्म बन गई थी और उस समय हाइस्ट ग्रोसिंग सूपर हीरो फिल्म आल टाइम भी बन गई थी फिल्म ने बॉक्स आफिस पर देड़ बिलियन डॉलर्स का बिजनेस किया था नमबर 9 पर है 1988 की बुस विल्स टारर फिल् की गई है डाय हाड को वन आफ दे बेस्ट एक्शन फिल्म माना जाता है एंपायर मैगजिन ने अपने 100 ग्रेटेस्ट मुवीज आफ आल टाइम के लिस्ट में डाय हाड को 20 वा स्थान दिया है फिल्म की कहानी एक डिटेक्टिव की है जो क्रिस्मस पर समय बिताने के लिए लोस एंजलिस आता है अपने वाइब के साथ वहाँ पर एक ओफिस बिल्लिंग में कुछ लोग सबको बंदुक की नोक पर बंदी बना लेते है एक हॉस्टेज सिचुएशन क्रियेट होता है वहाँ पर हमारे फिल्म का नायक किस तरह से उनको बचाता है बचा पाता है या इस तरह की फिल्म की कहानी है नमबर आट पर है 2014 की कियनू रियोड श्टारर जॉन विक ये जॉन विक फिल्म सिरीज में की पहली फिल्म है फिल्म के एक्शन सिक्वेंस बहतरीन है ये फिल्म गन्फू फिल्म है यानि बंदुक चलाने में माहिर लोगों पर ये फिल्म है फिल्म की कहानी एक Retired Hitman की है, जिसकी कार Russian Gangsters चुराते हैं, इसकी वजह से उसे अपने पुराने पेशे में या अपने पुराने आउतार में लोटने पर मजबूर होना पड़ता है। नमबर साथ पर है, हॉलिवुड के Great Directors में से एक कॉंटिन टारंटिनो की फिल्म, Kill Bill Vol. 1 और Vol. 2, Kill Bill 1 आई थी 2003 में और Vol. 2 आई थी 2004 में, Kill Bill एक Martial Art फिल्म है और Greatest Action फिल्मों में इसका शुमार होता है। फिल्म की कहान ये एक Pregnant Assassin यानी पैसों के लिए कतल करने वाली आउरत की है, जो कॉमा से चार साल बात बाहर आती है। उसे बदला लेना है उन सब से जिनोंने उसे इस हालत में पहुँचाया है। हमारे आज की इस लिस्ट में नंबर छह पर है 1991 की अर्नल्ड फेजनेगर स्टारर और आवतार टाइटानिक फिल्म डिरेक्टर जेम्स केमरोन की फिल्म टर्मिनेटर 2 जज्मेंट है। कर्मिनेटर 2 उस समय की most expensive यानी पनाने में सबसी महंगी फिल्म थी। ये 1991 की highest grossing फिल्म भी थी जिसने कमाये थे 520 million US dollars। इस फिल्म को best sound editing, best sound mixing, best makeup और best visual effects के लिए औसकर दिया गया था। नमबर 5 पर है 2008 की Christopher Nolan की superhero film The Dark Knight जो sequel थी 2005 के Batman Begins की। ये 2008 की highest grossing फिल्म थी जिसने कमाये थे 1 billion dollars। इस फिल्म के लिए hit laser को Joker के character के लिए best supporting actor का Oscar मिला था। मगर ये award लेने के लिए वो जीवी थी नहीं थे। फिल्म रिलीज से पहले ही उनकी मौद हो गई थी। चोथे नमबर पर है 2018 की Tom Cruise की Mission Impossible Fallout ये Mission Impossible franchise की छटी फिल्म थी। फिल्म ने box office पर 791 million का business किया था और साल की आठवी सबसे बड़ी फिल्म बन गई थी। फिल्म के direction, cinematography, action sequences, stunts की बहुत ही सराहना हुई थी। फिल्म में के सबी stunts Tom Cruise ने खुदी ही किये थे और एक stunts scene में वो चोटिल भी हुए थे। उनको surgery के बाद 9 हपतों तक प्रेस्ट करना पड़ा था। तीसरे नमबर पर है साल 2000 का best foreign language film का Oscar जीतने वाली Chinese film Crutching Tiger Hidden Dragon फिल्म के director थे Life of Pi बनाने वाले Ang Lee इस फिल्म ने दुनिया भर से 40 awards जीते थे। इस फिल्म को 10 Oscar nomination भी मिले थे। यह एक martial art film है। आज की इस लिस्ट में नमबर दो पर है 1999 की Matrix franchise की science fiction film The Matrix इस फिल्म से ही bullet time visual effect popular हुआ था। इस फिल्म ने 4 Oscar awards जीते थे। इस फिल्म को one of the greatest science fiction film of all time माना जाता है। फिल्म को 2012 में US National Film Registry में preserve किया गया है। फिल्म के action scenes और फिल्म का martial art काभिले तारीफ है। आज की इस लिस्ट की best action film बताने से पहले वो 10 बहतरीन फिल्में जो टॉप 10 में नहीं आ सकी। कि कि अग्यों के पहले हैं प्रेंगा जींट के शुड़े पारे कि शुड़ देए थानिए. क्याद तो. आ. कि बात. को बात. प्रॉब्स. कि इस प्रॉब्स. और आखिर में नंबर एक पर है Greatest Action Film of All Time Mad Max Fury Road फिल्म आई थी 2015 में फिल्म के डिरेक्टर थे Mad Max franchise के Creator George Miller Mad Max Fury Road Post-Apocalyptic Action Film है यानि कयामत आने के बाद की दुनिया इस पर फिल्म बेस्ट है फिल्म के action scenes के लिए Special Guardian डिजाइन की गई थी फिल्म के सभी action scenes रियल विदाउट VFX के शूट किये गए थे इस फिल्म को Greatest Action Films की लिस्ट में हर फिल्म मैगजिन्स और Critics द्वारा शामिल किया जाता है तो ये थी वो 10 best action filmे जिने आपको जरूर देखना चाहिए आपके हिसाब से कौन से फिल्म में और है जो best action filmे है या इन फिल्मों का आपके हिसाब से क्या क्रम होना चाहिए ये हमें comment section में जरूर बदाईए